ओम शांति। आज पहली अक्टूबर 2021 है। इस मास बाबा हमें तपस्या के लिए त्याग पर और तपस्या की विधियों पर हमें Avyakt Ishare दे रहे हैं। ये जीवन ही त्याग और तपस्या का है। तो आइए जानते हैं इस मास तपस्वी बनने के लिए बाबा के Avyakt Ishare. तपस्या अर्थात एक बाप की लगन में रहना। किसी भी कार्य में सफलता मूर्त बनने के लिए त्याग और तपस्या चाहिए। त्याग में महिमा का भी त्याग, मान का भी त्याग, प्रकृति दासी का भी त्याग। जब ऐसा त्याग हो तब तपस्या द्वारा सफलता स्वरूप बनेंगे। तो बाबा ने आज हमें तपस्या की एक बहुत ही सरल परिभाषा बताई है। तपस्या का अर्थ है कि एक ही चीज़ की लगन में मगन हो जाना। स्थूल रूप से भी जो भक्ति मार्ग में द्वापर युग से तपस्वी रहे हैं वो भी इसको स्थूलता में ले गए, लेकिन उन्होंने भी इसी बात पर ध्यान दिया। एक ही मुद्रा में बैठना, एक ही मंत्र का उच्चारण करना, एक की ही आराधना करना। इसलिए एक व्रता होना ये तपस्या की नींव है। जब तक हमारे मन में हमने अन्य सभी का त्याग नहीं किया तब तक हम तपस्वी मूर्त नहीं बन सकते। और उस एक की ही लगन में जब रहेंगे तो जो भी चीज़ें आती हैं उन सबको उस एक पर ही समर्पित करना। जो बाबा ने कहा कि इसमें त्याग बहुत ज़रूरी है, मान का त्याग आदि। तो सफलता मूर्त बनने के लिए त्याग और तपस्या की नींव बाबा ने हमें इस जीवन में बताई है। हम सूक्ष्म में तपस्या कर रहे हैं, हम चल फिर रहे हैं, हमारी एक ही स्थान पे स्थित नहीं है, एक ही मंत्र नहीं उच्चार रहे, लेकिन कहीं भी हम जा रहे हैं मन हमारा एक परमात्मा में ही लगा हुआ है। यहाँ भी उनको याद करने में भिन्नता है, अलग-अलग संबंधों से याद करते हैं, लेकिन सारे संबंध एक के साथ ही। विपरीत परिस्थितियाँ आती हैं, लेकिन उन परिस्थितियों के अंदर भी हम अपने गुणों को, अपनी शक्तियों को, अपने एक व्रतता को, पवित्रता को ना तोड़ें, ये है तपस्या। तो इसलिए ऐसी तपस्या जिसमें त्याग का एलिमेंट मिला हुआ है, इससे ही हम इस जीवन में हर उतार चढ़ाव से भी बच करके अचल अडोल रह सकते हैं और सफलता हमारे पीछे पीछे चलती रहती है। ओम शांति।